So hey guys, welcome back to our channel. आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक ऐसी शानदार वीडियो जिसको देख के आप समझ जाएंगे कि mutual funds में आप कैसे Invest कर सकते हैं एंड क्या-क्या समझना पड़ता है mutual fund में Invest करने से पहले, कितने तरीके के mutual funds होते हैं वो हम आपको बताने वाले हैं एंड mutual funds के अलग-अलग टाइप्स में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं वो इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। So let's get started with this video, जहां पे आज हम बात करने वाले हैं open versus close ended mutual funds. अभी open ended and close ended mutual funds का मतलब क्या है, सबसे पहले आपको ये समझना है कि ओपन मतलब open for investment and close ended मतलब क्लोज्ड फॉर investment. अब आप सोचेंगे यार अगर investment के लिए बंद है, क्लोज्ड है, तो इसमें Invest कैसे करेंगे हम? क्लोज होता है बट कुछ समय के लिए या कुछ समय के लिए फिर खुलता है फिर क्लोज हो जाता है, इसको हम कहते हैं close ended. And open ended is a type of fund जहां पे आप कभी भी किसी भी समय एंड कहीं भी Invest कर सकते हैं। Close ended mutual funds are, uh, generally those type of funds जहां पे आपको Invest करने के लिए कुछ समय दिया जाता है कि यार आप let's say इस एक से तीन महीने में Invest कर सकते हैं। And open ended mutual funds are ऐसे फंड्स जहां पे आप कभी भी Invest कर सकते हैं कि यार एग्जांपल एसआईपी, कि मुझे stock में इस mutual fund में एसआईपी करनी है, मैं हर महीने पैसे डालूंगा, तो वो is an example of open ended mutual funds. Detail में चलते हैं, डिस्कस करते हैं कि ये किस किस तरीके से दोनों डिफरेंट है and open ended and close ended का मेन डिफरेंस क्या है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं closed-ended mutual funds के बारे में। Closed-ended mutual fund houses क्या होते हैं? Generally they offer fixed number of shares. कहने का मतलब है कि वो आपको एक fixed number of shares ही ऑफर करते हैं कि एग्जाम्पल अगर एक फंड दस हजार शेयर्स को संभाल रहा है तो वो कहता है इसका टेन परसेंट सिर्फ सौ shares at a moment one person can buy, मतलब सिर्फ सौ शेयर्स ही मैं आपको ऑफर कर रहा हूं, आप इससे ज्यादा खरीद नहीं सकते एंड इससे कम भी खरीद नहीं सकते। तो मतलब फिक्स्ड नंबर है, एक लॉट साइज के हिसाब से आप बाय कर सकते हैं एंड उतने पे ही आपको स्टिक होना पड़ेगा, सेटिस्फाई होना पड़ेगा। वर्सेस open ended funds में क्या नंबर ऑफ शेयर्स फिक्स्ड नहीं है, नंबर ऑफ share फिक्स नहीं है मतलब आप आज सौ बाय करना चाहो सौ बाय कर लो, एक सौ एक बाय करना चाहो एक सौ एक बाय कर लो, एक हजार एक बाय करना चाहो वो भी कर सकते हो, आप कितने भी share बाय कर सकते हो किसी भी समय। ये होते हैं हमारे open ended mutual fund which are open for investors every time. Close ended mutual fund का दूसरा पॉइंट क्या है, it has a lock in period. Lock in period मतलब क्योंकि ये लंबे समय के लिए Invest करते हैं, थोड़ा ज्यादा रिस्क भी लेते हैं, इसलिए इनके पास एक लॉक इन पीरियड होता है, मतलब at least two to five years ये आपके पैसे को लॉक करके रखते हैं, मतलब आप दो से पांच साल से पहले वो पैसे निकाल नहीं सकते मार्केट से एंड इस mutual fund से। तो आपको कहेंगे कि यार आपने आज सौ रुपए अगर लगा दिए तो एटलीस्ट दो साल तक आप इसको निकाल नहीं सकते, चाहे नीचे हो चाहे ऊपर हो। एंड पांच साल के बाद आप हंड्रेड परसेंट पैसे निकाल सकते हो, बट उससे दो साल से पहले आप एक भी रुपए नहीं निकाल सकते। And two to five years जो है बीच में तीन ईयर्स है, इसमें आप फिफ्टी परसेंट जो आपके पैसे हैं वो नहीं निकाल सकते। तो ये एग्जाम्पल हो गया हमारा closed-ended fund का लॉक इन पीरियड।
वर्सेस अगर open ended fund का देखें तो इसमें बहुत ही शॉर्ट लॉक इन पीरियड होता है या फिर लॉक इन पीरियड होता ही नहीं है। कहने का मतलब है open ended fund में आपने आज एसआईपी चालू करी है, भगवान ने करे आपको कल जरूरत पड़ गई, कोई ऐसी इमरजेंसी आ गई कि आपको उस पैसे की कल ही नीड है, परसों ही नीड है, तो उसमें इमीडिएटली इसको कैश इन करा सकते हैं। या फिर कोई कोई open ended fund ऐसे होते हैं जिसमें बहुत ही शॉर्ट लॉक इन होता है, जैसे कुछ महीनों का, दो चार महीनों का, पाँच छह महीनों का, जो कि एक रीजनेबल लॉक इन पीरियड है। देन थर्ड हमारा क्या है, can't exit and enter any time in close ended mutual fund. क्या मतलब आप ये सोचें कि अगर मुझे कल मेरे पास पैसे आएंगे, क्या मतलब अगर आप ये सोचें कि यार मेरे पास आज के दिन पैसे पड़े हैं बैंक में एंड अगर इसको मैंने Invest नहीं किया तो मेरी आदत खराब है, मैं तो कोई खर्चा कर दूंगा, कोई बाइक ले आऊंगा, गाड़ी ले आऊंगा या कहीं ऐसे ही आलतू फालतू अटरम पटरम खर्च कर दूंगा, तो मैं चाहता हूँ इसको आज ही Invest कर दूं। मैं चाहता हूँ Closed-Ended mutual fund, भाई भाई मेरे पैसे ले ले, मेरे से investment ले ले, मेरे से पैसे ले ले, मेरे पैसे Invest कर दे। तो क्या होगा, वो कहेगा Closed-Ended mutual fund वाला, भाई ऐसा है अभी मैं Invest नहीं कर सकता, मार्केट तो मेरे हिसाब से चल रही है और मैं बीच में पैसे नहीं डाल सकता, तो तू मेरे पास चार महीने बाद आई हो, तब मेरी विंडो खुलेगी, तब मैं तेरे को पैसे लगाने दूंगा। मतलब क्या कहेगा भाई, चार महीने बाद आई हो। कहने का मतलब है कि कुछ पीरियड्स होते हैं, कुछ विंडोज होती हैं Closed-Ended mutual fund में जिसमें आप Invest कर सकते हैं एंड कुछ विंडोज होती हैं जिसमें आप एग्जिट कर सकते हैं। आप कभी भी any time of the day invest नहीं कर सकते and any time of the year आप उसमें एग्जिट नहीं कर सकते। जैसे जनरली सीजनैलिटी के हिसाब से देखें तो आपको दिखता है कि दिसंबर में टैक्स लॉस हार्वेस्टिंग की वजह से मार्केट जनरली नीचे गिरती है, क्योंकि लोग अपना टैक्स लॉस हार्वेस्ट करते हैं, share से एग्जिट करते हैं ताकि अपने टैक्स वगैरह पूरे दे पाए, स्पेशली एफ आई आईज। तो Closed-Ended mutual funds का एक टैक्टिक ये हो सकती है कि वो कहें हम बढ़ती मार्केट में तब Invest करेंगे जब मार्केट थोड़ी सी डाउनवर्ड होगी, जैसे दिसंबर के टाइम, या जैसे कोई ऐसा मंथ आए कि जहां पे लोग जनरली एग्जिट करते हैं फॉर शॉर्ट टर्म, जैसे दिसंबर के लास्ट के पंद्रह दिन, या इंडिया में कहीं तो मार्च के लास्ट के पंद्रह दिन। तो ऐसे कुछ समय में Closed-Ended funds अपने इन्वेस्टर्स के लिए वो पीरियड ओपन रखते हैं जिसमें आप Invest कर सकते हैं एंड वो आपको प्री डिटरमिन्ड पता होता है। Invest करने से पहले आपको पता है कि नेक्स्ट फोर मंथ्स में दोबारा मुझे मौका मिलेगा Invest करने के लिए। ये हो गया हमारा specific windows in close ended fund versus open ended fund में क्या होता है, आप कभी भी अपने ऑर्डर को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, जिस दिन भी मार्केट खुली है आप उसमें Invest कर सकते हैं, जिस दिन भी मार्केट खुली है आप उसमें एग्जिट कर सकते हैं। ऑब्वियसली कोई छुट्टी वाला दिन है तो मार्केट ही ओपन नहीं है तो आप एग्जिट एंड एंटर नहीं कर पाएंगे, बट अगर मार्केट ओपन है तो आप किसी भी टाइम उसमें एग्जिट या एंटर कर सकते हैं एंड आपको डे की एनएवी, जो भी उस दिन एनएवी चल रही होगी, नेट एसेट वैल्यू, वो आपको मिल जाएगी डे के एंड पे। देन हमारा फोर्थ पॉइंट क्या है, लिक्विडिटी। क्योंकि Closed-Ended funds हर समय ओपन नहीं है तो इसमें investment थोड़ी कम आती है as compare to open ended fund, इसलिए इनमें लिक्विडिटी भी कम होती है। क्योंकि एनएवी जो है वो आपको सिर्फ तभी मिलेगी जब आप Closed-Ended फंड के ओपनिंग के टाइम, विंडो स्पेसिफिकली ओपनिंग जब होगी तब आप उसमें बाय कर सकते हैं। तो आपको एनएवी तभी दिखेगी, ये एनएवी से आप तभी मैच करके खरीद पाएंगे। एंड एग्जांपल लेते हैं कि आज मार्केट में उस फंड का प्राइस बहुत ज्यादा है एंड एनएवी कम है, तो you would want to buy right now, but आप कर नहीं सकते। क्यों? क्योंकि विंडोज ही ओपन नहीं है, वो investment एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे। इसकी वजह से यहाँ पे लिक्विडिटी थोड़ी सी कम होती है as compare to open ended fund. Open ended fund में अगर हम देखें तो लिक्विडिटी जो है वो ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि अगर मैं नहीं बेच रहा तो कोई और बेच रहा है, मैं नहीं खरीद रहा तो कोई और खरीद रहा है, वो कभी भी खरीद सकता है, कितना भी खरीद सकता है। तो इसको लिक्विडिटी का बहुत ज्यादा फायदा open ended फंड को, इसी की वजह से इसमें लोग ज्यादा Invest करना चाहते हैं एंड इसमें ज्यादा अट्रैक्शन भी हमारे को देखने को मिल जाती है। बट इसके कंपैरिजन में Closed-Ended funds में हमें क्योंकि लिक्विडिटी कम होती है, लॉक इन पीरियड ज्यादा होता है, तो ये रिस्कियर स्ट्रैटेजीज को यूज करते हैं, जिसकी वजह से रिटर्न जो है वो एक्सेप्शनली हाई होते हैं as compare to open ended funds generally. कम भी हो सकते हैं, बराबर भी हो सकते हैं, बट जनरली क्योंकि वो रिस्क ज्यादा ले रहे हैं इसलिए they want higher returns. Then last point हमारा क्या आता है, यूजुअली ट्रेडेड। जो हमारे Closed-Ended funds हैं after some lock in period वो यूजुअली ट्रेड करते हैं हमारे स्टॉक एक्सचेंजेस पे, जहां पे आप उसकी लिक्विडिटी को देख सकते हैं। उस, उस समय के बाद जो उनकी लिक्विडिटी होती है वो भी बढ़ जाती है, जो उनमें इन्वेस्टमेंट्स होती है वो भी बढ़ जाती है, and they almost perform like open ended funds, but after that lock in period, after that substantial period of the fund. Open ended fund में यूजुअली ट्रेडेड नहीं होते ये। अगर आपको इसमें Invest करना, आपको इसको खरीदना है, तो आपको क्या करना पड़ता है, डायरेक्टली उस कंपनी के थ्रू उसको बाय करना पड़ता है जो कंपनी ये सेल कर रही है। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, कोई एबीसी कंपनी है जो एक mutual fund मैनेजमेंट कंपनी है और वो लिस्टेड नहीं है, तो वो क्या करेगी, उसकी साइट पे जाके आपको उसकी एनएवी से बाय करना पड़ेगा या उसकी साइट पे जाके आपको एक एजेंट के थ्रू उससे बाय करना पड़ेगा। बट आप Stock Market से, लिस्टेड एक्सचेंज मार्केट से ट्रेड उसको खरीद नहीं सकते या बेच नहीं सकते, क्योंकि ये यूजुअली ट्रेडेड नहीं होते। इसीलिए इसकी आप रोज एनएवी चेक नहीं करते, हम इसमें इन्वेस्टेड लंबे समय तक रह पाते हो। बट Closed-Ended फंड में कई बार ऐसा हो जाता है कि आपको रोज उसका प्राइस दिख रहा है तो आप सोचते हो यार मैं आज निकल जाऊं, यार मार्केट बहुत बढ़ गई है, कल गिर सकती है, आज निकल जाऊं। इसकी वजह से आप थोड़ा सा आपका होराइजन छोटा हो जाता है। But anyways both of them have their different advantages and disadvantages. And इसमें प्रो टिप ये है कि अगर आप ईटीएफ में Invest करते हैं तो it works somewhat like mix of both. ETF आप देख सकते हैं ट्रेडेड भी होता है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड उसके नाम में है, एंड उसमें आप कभी भी Invest कर सकते हैं, तो वो ओपन भी है, उसमें कोई विंडो नहीं है, ऑल्सो उसमें लिक्विडिटी भी ज्यादा है एंड कोई फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स भी नहीं है। कहने का मतलब है कि open ended and close ended का मिक्स को अगर आपको ट्रेड करना है और एक थोड़ा सा कम रिस्क लेना है as compare to both of them, तो आप ईटीएफ में भी Invest कर सकते हैं, जो कि close ended and open ended mutual funds का एक मिक्स है। Although it's not a mutual fund, it's a different kind of fund, but it has specific characters of both of these funds. I hope you like this video and gain something useful out of it. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करते जाना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड लेट अस नो कि आपको नेक्स्ट वीडियोस कौन से टॉपिक्स पे चाहिए, so we will bring you that in detail. Thank you.